7/2/2022 के साकार अनमोल धारणा युक्त महावाक्य, जिनमें बाबा ने कहा ये पढ़ाई बहुत ऊंची है और इस पढ़ाई में ही माया विघ्न डालती है। दूसरा बाबा ने कहा सर्विस वृद्धि को तब पाएगी कब? सोचिए आप, मन ही मन आंसर दीजिए और फिर बाबा जो बताएंगे आप उस आंसर को सोचिए, आपने राइट बताया। तो चलते हैं बाबा के महावाक्य सुनते हैं। मीठे बच्चे, ये पढ़ाई बहुत ऊंची है, इसमें माया रावण ही विघ्न डालता है, उससे अपनी संभाल करो। क्वेश्चन, तुम्हारी सर्विस वृद्धि को कब प्राप्त होगी? आंसर है, जब तुम सर्विस करने वाले बच्चे पक्के नष्टो मोहा योग युक्त बनेंगे तब तुम्हारी सर्विस <coughs> वृद्धि को पाएगी, तुम सबका उद्धार करने के निमित्त बन जाएंगे। दूसरा, जब पूरा निश्चय बुद्धि बनेंगे, बाप के हर डायरेक्शन को अमल में लाएंगे, तब सर्विस में सफलता मिलेगी। गीत, मैं एक नन्हा सा बच्चा हूँ, तुम हो बड़े बलवान प्रभु जी, मोरी लाज रखो। ओम शांति। बाबा आकर छोटे छोटे बच्चों को समझाते हैं। कोई छोटे हैं, कोई मीडियम हैं, कोई बड़े हैं। बड़े उनको कहा जाता है जो ज्ञान को अच्छी रीति समझ और समझा सकते हैं। जो नहीं समझा सकते उनको छोटे बच्चे कहा जाता है। छोटा बच्चा तो फिर भी पद भी छोटा, ये तो समझने की बात है। मनुष्य पानी में स्नान करते हैं, कुंभ मेला मनाते हैं। अभी कुंभ माना संगम, संगम का मेला तो एक ही एक बड़े ते बड़ा, जिसको ज्ञान सागर और ज्ञान नदी का मेला कहते हैं। पानी की नदियां तो बहुत हैं, ये संगम पर ही मेला होता है आत्मा और परमात्मा का, जो सबसे बड़े से बड़ा मेला है। बाबा बता रहे हैं पानी की नदियां तो बहुत हैं, वह भी सब सागर में ही पड़ती है, सागर से निकलती हैं और सागर में पड़ती हैं, परंतु उनका इतना मेला नहीं होता। ब्रह्मपुत्रा नदी है बड़ी, जो कलकत्ते की तरफ सागर में जाकर मिलती है। ऐसे तो सरस्वती, गंगा आदि बहुत नदियां हैं जो सागर में जाती हैं।
नदियों से फिर तालाब आदि बनते हैं तो बच्चे जानते हैं ज्ञान सागर एक ही शिव बाबा है। यह ब्रह्मा भी ज्ञान नदी ठहरी, इनका भी ज्ञान सागर का मेला है। वास्तव में इनको ही सच्चा कुंभ कहा जाता है। सबसे बड़ा मेला है ज्ञान सागर के पास आना, शिव बाबा के पास जाना, बाबा को याद करना, ये सबसे बड़ा मेला है। यह ब्रह्मपुत्रा बड़े ते बड़ी नदी है। पहले पहले ये निकली है, इनका संगम है, पिछाड़ी में जाकर मिले हैं तो ज़रूर पहले पहले निकले हैं। तो ज्ञान सागर से पहले निकला कौन? ये ब्रह्मा। फिर सतयुग में पहले नंबर में भी यह ही जाते हैं, फर्स्ट प्रिंस श्री कृष्ण जाकर के बनते हैं। सरस्वती और ब्रह्मा का मेला नहीं, आत्मा परमात्मा का मेला सरस्वती व ब्रह्मा का मेला नहीं, ब्रह्मपुत्रा और सागर का मेला है। मनुष्य कुंभ के मेले में जाते हैं, वहाँ जाकर स्नान करते हैं। नदियाँ तो बहुत मिलती हैं, जहाँ यहाँ कितनी ज्ञान गंगाएं आकर के मिलती हैं। शिव बाबा से बाप ने समझाया, बहुत अच्छा है। यह जो नदियों पर रोज स्नान करते रहते हैं, अब उनसे बचावे कौन? बाप कहते हैं यह कोई ज्ञान गंगाई नहीं, इनमें तो कचमच सब स्नान करते हैं। तो पांच प्रकृति के जो तत्व हैं उन तत्वों में से एक तत्व है, जैसे जल, वायु, आकाश, पृथ्वी, अग्नि। तो वो कोई उस तरह से उसमें स्नान करें और पावन बन जाए, ऐसे नहीं। और बाबा ने कहा उसमें कच्छ मछ आदि भी बहुत रहते हैं, वो भी स्नान करते हैं, तो वो तो पावन बनते ही नहीं हैं। जो रोज़ स्नान करने जाते हैं उन्हों को समझाना चाहिए कि तुम यह करते करते कंगाल बन पड़े हो। तीर्थों पर बहुत मनुष्य खर्चा करते हैं, यहाँ खर्चे की बात नहीं है। जब मैं आता हूँ तो आकर सबकी सदगति करता हूँ, नॉलेज देता हूँ। कौन सी नॉलेज? शिव बाबा कौन सी नॉलेज देते हैं? मन मना भव। मुझे याद करो तो इस याद की योग अग्नि से तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे, तुम पावन बनेंगे। योग से तुम पावन बन सकते हो, ना कि पानी के स्नान से। वास्तव में ये ज्ञान स्नान है, वो पानी की नदियाँ, ये ज्ञान नदियाँ, इसमें सिर्फ बाबा को याद करना है।
इसको स्नान भी नहीं कहा जाए, ये तो बाप मत देते हैं, श्रीमत देते हैं। ज्ञान से सदगति होती है। तुम 21 जन्मों के लिए सदगति में जाकर फिर दुर्गति में आते हो। सतो प्रधान से सतो रजो तमो में जरूर आना है। ये सब बातें तुम बच्चे ही समझते हो और यहाँ बच्चे ही आते हैं रिफ्रेश होने के लिए, और नया तो कोई आ ना सके। तो बाप कहते हैं मैं बच्चों के आगे ही आता हूँ। यह तो गुप्त माँ हो गई, ब्रह्मा बाबा गुप्त माँ हो गई। तुम बच्चे कोई से प्रदर्शनी मेले का उद्घाटन कराते हो तो उनको कुछ समझा कर फिर कराना चाहिए। ऐसे ना हो कुछ उल्टा सुल्टा बोल दे। यह तो लाचारी कराना पड़ता है उठाने के लिए। कुछ समझेंगे तो कह सकें ये संस्था बहुत अच्छी है, मनुष्य से देवता बनाने वाली है, परंतु इतना कोई समझाते नहीं और ना ही किसी की बुद्धि में बैठता है। जिन जिन से उद्घाटन कराया है उन्होंने कोई बात समझी ही नहीं है, कोई को भी निश्चय नहीं हुआ। इतने जो आए उन्हों में भी किसी को सेमी निश्चय कहेंगे, जो फिर आकर कुछ न कुछ समझने की कोशिश करते हैं। हजारों समझने के लिए आते हैं और उनमें से पांच सात निकलते हैं। तब कहा जाता है कोटों में को, को में भी को। जब कोई प्रदर्शनी मेला आदि करते हैं तो पाँच छः निकल आ जाते हैं, नहीं तो मुश्किल कभी कोई आता है। अक्सर करके पुराने ही आते रहते हैं, उसमें भी कोई को आधा निश्चय, कोई को चौथा, कोई को दस परसेंट। वास्तव में स्कूल में पूरे निश्चय बिगड़ तो कोई बैठ नहीं सकता। निश्चय हो तो समझे। बैरिस्टर बनना है तो इम्तिहान जरूर पास करना है। यहाँ तो संशय बुद्धि भी बैठ जाते हैं, समझते हैं धीरे धीरे निश्चय हो जाएगा, मनुष्य से देवता बनते हैं। यहाँ निश्चय होने के लिए बैठते हैं, फिर चलते चलते टूट भी पड़ते हैं। चार पाँच वर्ष पढ़ते पढ़ते फिर संशय आ जाता है तो निकल जाते हैं। ये पढ़ाई है बहुत ऊंची और इसमें माया रावण के विघ्न पड़ते हैं। माया समझने नहीं देती, माया बच्चों की पढ़ाई में विघ्न भी डालती है। तो यह स्कूल बड़ा वंडरफुल है। दिलवाड़ा मंदिर भी कितना अच्छा यादगार बना हुआ है। वह जड़ मंदिर जो स्वर्ग स्थापन अर्थ होकर गए जगदम्बा जगत पिता, और उनके बच्चे उन्हों के ही जड़ यादगार बनते हैं।
जैसे शिवाजी आदि सब चैतन्य में थे, अब उन्हों का यादगार है। अब जगदम्बा और जगत पिता चैतन्य में आए हैं। पाँच हजार वर्ष के बाद फिर वही एक्ट करेंगे जो उनके चित्र निकलेंगे। पहले तो जरूर चित्र नहीं होंगे, ये सब चित्र आदि खत्म हो जाएंगे, फिर पहले चित्र बनने शुरू होंगे। यादगार भी तो पहले पहले शिव बाबा का ही बनेगा, फिर उनके बाद त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु शंकर के, फिर जो तुम अभी सेवा कर रहे हो उनके भी निकलेंगे। पतित सब पतित पावन को याद करते हैं, परंतु समझते नहीं कि हम भी पतित हैं। वास्तव में सच्चा सच्चा ज्ञान यह है जिससे सदगति होती है। ज्ञान तो गुरु द्वारा ही मिलता है। पानी की नदियां कोई गुरु थोड़ी हैं, ये सब अंधश्रद्धा है। ऑक्यूपेशन समझने के बगैर कुछ भी पा नहीं सकते। ऐसे नहीं दर्शन करो आदि आदि, यह सब फालतू हैं। दर्शन की कोई बात ही नहीं। यह तो कोई नए से मिलना पड़ता है, क्योंकि बड़े का बड़ा आवाज़ निकलता है। परंतु देखा गया है बड़े लोग आवाज़ नहीं कर सकते, गरीब कर सकते हैं। हाँ, कोई ज्ञान धन में भी साहूकार हो जाए तो आवाज़ कर सकते हैं। ये पानी की नदियों में तो स्नान करते ही आए हैं। इस गंगा स्नान से सदगति नहीं मिल सकती। पतित पावन सदगति दाता तो एक बाप ही हैं, वह आकर सर्व की सदगति करते हैं। बाप कहते हैं सदगति तो एक सेकंड में मिल सकती है। श्रीमत कहती है मुझे याद करो तो अंतमति सुगति हो जाएगी। इसको योग अग्नि कहा जाता है, जिससे विकर्म विनाश होंगे। इसलिए बाप कहते हैं मुझे याद करो तो एवर हेल्दी बन जाएंगे। फिर मैं हूँ ही स्वर्ग स्थापन करने वाला। इस चक्र को याद करने से चक्रवर्ती राजा बन जाएंगे। तो बाप को और वर्षे को याद करो। अभी हमको वापस जाना है बाबा के पास। कल्प कल्प बाप एक ही बार आकर सदगति करते हैं। वह सर्व के सदगति दाता हैं, तुम किसी की सदगति नहीं कर सकते। तो शिव बाबा से ये सच्ची सच्ची ज्ञान गंगाएं निकली हैं। शिव काशी विश्वनाथ गंगा, वह फिर पानी की गंगा समझ लेते हैं। उनको समझाना चाहिए, तुम योग युक्त होंगे तो सर्विस भी कर सकेंगे। नष्टो मोहा अच्छी योगिनी जो होगी वो पूरी सर्विस कर सकेगी। पिछाड़ी में तुम्हारी बहुत सर्विस होगी। साधुओं आदि का भी तुम्हें उद्धार करना है, उन्हों को समझाना है। सदगति दाता एक ही है, वही कहते हैं अब तुम मेरे को याद करो तो मेरे पास चले आएंगे।
मुक्ति तो एक सेकंड में मिल सकती है, मुक्ति के बाद है ही जीवन मुक्ति। ये बड़ी समझने की बातें हैं। ऐसे नहीं सबको एक जैसी धारणा हो सकती है। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार धारणा होती है। पॉइंट्स बहुत अच्छी अच्छी हैं। पॉइंट्स भी धारण हो तो नशा भी चढ़े। बाबा बहुत सहज से सहज तरीका बताते हैं, फिर भी कोई कोई लिखते हैं बाबा कृपा करो, बाबा शक्ति दो, तो बाबा समझ जाते हैं। हाँ, बाबा क्या समझ जाते हैं जो ऐसे मांगते हैं, मांगने वाला भक्त बुद्धि है। भगत तो ढेर हैं और सब गाते हैं पतित पावन आओ। याद तो सब करते हैं, कहते हैं ओ गॉड फादर, परंतु समझते नहीं। तो मर्सी कृपा फिर कैसे होगी? वास्तव में त्रिमूर्ति यह है, ऊपर में शिव बाबा, फिर ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ तो यहाँ मौजूद हैं ही। स्त्री पुरुष दोनों कहते हैं ब्रह्मा कुमार कुमारी हैं, तो दोनों भाई बहन हो गए। तुम भी प्रजापिता ब्रह्मा की संतान थे, परंतु अभी नहीं हो, जानते नहीं हो। गाते ही परम पिता परमात्मा प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा मनुष्य सृष्टि रचते हैं, तो ज़रूर पहले पहले ब्राह्मण धर्म रचा होगा। जब सृष्टि रची जाती है तब ब्रह्मा कुमारियाँ होते हैं, फिर उस धर्म की स्थापना हो और अनेक अधर्मों का विनाश हो जाता है। इस समय तुम ब्रह्मा कुमार और ब्रह्मा कुमारियाँ फिर बनेंगे दैवी कुमार कुमारियाँ। फिर कभी विष्णु कुमार, कभी क्या कभी क्या जन्म लेते और बनते रहते हो किस जन्मों तक। अभी हो ईश्वरीय कुमार, फिर दैवी कुमार आदि आदि। बाद में देखो नाम भी कैसे कैसे रखते हैं, बसरमल, बैंगनमल आदि आदि। सतयुग में ऐसे नाम नहीं होते। अब तुम्हारे नाम कितने रमणीक बाबा ने भेजे हैं। तुम बच्चों को अभी बाबा के डायरेक्शन पर अमल करना चाहिए। तुम्हारी सौदागरी भी बेहद की है, बड़ा सौदा करने में तो बड़ा पद मिलेगा 21 जन्मों के लिए। बाहत करके गरीब अबलाएं ही अच्छा वर्षा पाती हैं, धनवान नहीं पाते। धनवानों में फिर भी स्त्रियां कुछ पाती हैं। पुरुषों का तो पैसे में ममत्व रहता है, मेरा मेरा करते रहते हैं। लौकिक बाप के वारिस तो बच्चे ही बनते हैं। यहाँ तो बाप कहते हैं मेल चाहे फीमेल दोनों ही वर्षा पा सकते हैं। देखा जाता है माताएं जास्ती वर्षा पाती हैं, इसलिए शक्ति नाम गाया हुआ है। कन्याएं माताएं अच्छा पद पाते हैं, इसलिए बाप को कन्हैया भी कहा जाता है। ये दिलवाड़ा मंदिर तुम्हारा यादगार है। समझाने से बड़ा नशा चढ़ना चाहिए तीर्थों पर, और ही जास्ती सर्विस हो सकती है। अभी तो पॉइंट्स बहुत मिली हुई हैं। सदगति तो ज्ञान सागर से ही होगी, ना कि पानी से। तो सदगति दाता गीता का भगवान ही है। सदगति दाता गीता का भगवान ही है, वह है निराकार शिव बाबा। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार। गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार। गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग, ओम नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार हैं <clears throat> ज्ञान धन में साहूकार बन बाप का नाम बाला करने की सेवा करनी है। पूरा निश्चय बुद्धि बनना है। किसी भी बात में संशय नहीं लाना है। सेकंड पॉइंट, बाप से पूरा वर्षा लेने के लिए, बाबा से पूरा वर्षा लेने के लिए मेरे मेरे में जो ममत्व है उसे छोड़ देना है। लौकिक वर्षे का नशा नहीं रखना है। विनाशी है, खत्म हो जाने वाला है, तो उस वर्षे का नशा नहीं रखना है। वरदान, दुआओं के रॉकेट द्वारा तीव्र गति से उड़ने वाले विघ्न प्रूफ भव। माता पिता और सर्व के संबंध में आते हुए दुआओं के खजाने से स्वयं को संपन्न करो तो कभी भी पुरुषार्थ में मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। जैसी साइंस में सबसे तीव्र गति रॉकेट की होती है, ऐसे संगम युग पर सबसे तीव्र गति से आगे उड़ने का यंत्र अथवा उससे भी श्रेष्ठ रॉकेट सबकी दुआएं हैं, जिसे कोई भी विघ्न जरा भी स्पर्श नहीं कर सकता। दुआएं सबसे बड़ा खजाना है। इससे विघ्न प्रूफ बन जाएंगे, युद्ध नहीं करनी पड़ेगी। विघ्न डालने वाले दुआएं देंगे तो विघ्न प्रूफ ऑटोमेटिकली बन जाएंगे। स्लोगन, परोपकार की भावना से संपन्न बनना ही श्रेष्ठता का आधार है। परोपकार की भावना से संपन्न बनना ही श्रेष्ठता का आधार है। आज का अमृत बेला की पॉइंट है, मन इच्छित फल पाने की अनोखी वेला।
क्या है? प्रभु पालना की परम वेला है। अमृत वेला विशेष प्रभु पालना की वेला है। अमृत वेला विशेष परमात्मा मिलन की वेला है। रूहानी रूह रिहान करने की वेला है। अमृत वेला भोले भंडारी के वरदानों के खजानों से सहज वरदान प्राप्त करने की वेला है। जो गायन है मन इच्छित फल प्राप्त करना, यह इस समय अमृत वेले के समय का गायन है। बिना मेहनत के खुले खजाने प्राप्त की वेला है। कोई ताला चाबी नहीं होता, बाबा फ्री होता है सब खजाने देने के लिए। ऐसी सुहावनी समय को अनुभव से जानते होना, अनुभव ही जाने इन श्रेष्ठ प्राप्तियों को। तो बाप दादा सभी रूहानी गुलाब को देख देख हर्षित हो रहे हैं। बाप दादा भी कहते हैं वाह मेरे रूहानी गुलाब, वाह मेरे रूहानी गुलाब। आप वाह के गीत गाते तो बाप दादा भी यही गीत गाते। इतना महत्व है अमृत वेले का। स्वयं भगवान आप बच्चों के वाह वाह के गीत गाते हैं। तो ये वेला कितनी वंडरफुल है, कितनी प्राप्ति की है। इस वेला को समझ बाबा से सदा रो ध्यान करते रहो अमृत वेले। ओम शांति।